Gestational diabetes in pregnancy काफ़ी मेडिकल टर्म है, बट बहुत सारी इम्पोर्टेंस है इस टर्म में, क्योंकि आप मानेंगे नहीं, अगर हम बात करते हैं सौ में से दस लोगों को Diabetes होती है जब वो Pregnant होते हैं। ये तो है यू एस ए का स्टैटिस्टिक्स, बट अगर हम इंडिया की बात करें तो उसमें about twenty percent females have diabetes during pregnancy. तभी तो उसको कहा जाता है Gestational Diabetes. मैं doctor Nitika Sobti always and always want कि आपको अपनी सारी प्रॉब्लम्स के बारे में पता हो और आपको वो प्रॉब्लम्स के बारे में भी पता हो जो आपकी अभी है नहीं, बट अगर इस Pregnancy की जर्नी पर किसी भी रीज़न से आप डेवलप करते हैं, you are fully equipped to manage, to handle this little problem and issue which has come together, we will be able to do it. So gestational diabetes एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपकी शुगर लेवल्स जो हैं Pregnancy में बढ़ जाती हैं। अगर हम नॉर्मली देखें तो क्या होता है, आप कहेंगे मुझे तो कभी Diabetes थी ही नहीं, मुझे कैसे हो गई मैम? अग्रीड, आपको नहीं थी। आप पहले जो हार्मोन सिक्रीट कर रहे थे इंसुलिन आपके पैनक्रियाज से, वो आपकी ब्लड शुगर्स को बैलेंस कैसे करता था कि वो ब्लड में जो ग्लूकोज थी उसको ले जाके सेल्स को देता था और वो सेल्स आपके सारे बॉडी फंक्शंस में यूज़ करके उस ग्लूकोज के लेवल को आपके ब्लड में मैनेज रखते थे। पर अब जब Pregnancy आई, आपका प्लेसेंटा कुछ हार्मोन सिक्रीट करने लगा। अब जब वो प्लेसेंटा से जो हार्मोन्स निकले वो आपके इंसुलिन प्रोडक्शन को मैचअप नहीं कर पाए और इंसुलिन थोड़ा सा कम हो गया और आपका जो ब्लड शुगर था वो आपकी सर्कुलेशन में ज़्यादा आने लगा। अब जो चीज़ आपकी सर्कुलेशन में आएगी वो आपके बेबी की सर्कुलेशन में भी जा सकती है। इसीलिए हमें बहुत ध्यान रखना है कि अभी क्या ऐसी चीज़ है जो हमें समझनी है ताकि हम प्रिवेंट करें कि हमें ये Diabetes हो Pregnancy में, या अगर हो गई है तो हम किस तरह मिनिमम एफर्ट से उसको क्योर कर सकते हैं। कुछ रिस्क फैक्टर्स भी हैं। अगर आप ओवरवेट हैं, आपके किसी फैमिली मेम्बर को Diabetes है, आपको पी सी ओ डी की प्रॉब्लम रह चुकी है, also if you had G D M in the previous pregnancies और if you had a still birth, a miscarriage, ऐसे कुछ इश्यूज, रिकरेंट अबॉर्शंस, तो इसलिए इस वजह से भी हम मानते हैं कि आपका रिस्क थोड़ा सा Diabetes डेवलप करने का ऑन the higher side है। ज़्यादातर हम इंडिया में ये क्यों देखते हैं? Because India is the diabetic capital of the world. बहुत सारे पेशेंट्स Diabetes के हमारी कंट्री में हैं, to some extent due to our eating habits, due to our exercise schedule, our lifestyle. So let us all try to hold it together. अगर आपको ऑलरेडी Diabetes है और आप Pregnant हो गए हैं, बी वेरी श्योर कि आप अपने ऑब्स्टेट्रिशियन और अपने फीटल मेडिसिन डॉक्टर को ज़रूर मिलें, क्योंकि अगर हमारे ब्लड शुगर लेवल्स हाई हैं और हमने कंसीव करा है तो वो जो टाइम पीरियड है बेबी के डेवलपमेंट के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। उस समय जब वो बेबी बन रहा है, डेवलप हो रहा है, first nine to twelve weeks में भी, तब अगर शुगर लेवल ज़्यादा हैं तो बेबी की सर्कुलेशन में भी वो शुगर लेवल ज़्यादा होंगे, जिसको हम कहते हैं डायबिटिक एम्ब्रियोपैथी। और ये बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है आपको समझना, क्योंकि जब हमारा बेबी डेवलप हो रहा है कुछ चांसेस हैं हमारे बेबी के प्रॉब्लम आने में, कुछ चांसेस हैं कि उसको न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स हों, जिसके अंदर कॉर्डल रिग्रेशन सिंड्रोम, ऐसे बड़े बड़े नाम हैं जो आपको समझने की ज़रूरत नहीं है। बट किसी सिचुएशन में ये देखा गया है कि अगर बेबी का ब्रेन नहीं डेवलप होता, जिसको हम एनेनकेफली कहते हैं, वो थ्री टाइम्स ज़्यादा रिस्क होता है। और हमारे बेबी के हार्ट डिफेक्ट्स होने का रिस्क भी over two point four times ज़्यादा होता है एक नॉर्मल पॉपुलेशन में। इसीलिए when you conceive early pregnancy भी हमें आपके शुगर लेवल्स के कंट्रोल को जज करना है। H B A one C एक ऐसा टेस्ट होता है जो आपके शुगर लेवल्स को वो थ्री मंथ्स जज करता है। अगर वो एट पॉइंट फाइव से कम है फिर तो हम फिर भी सोच सकते हैं, but still the risk of developing anomalies is three point four percent. But अगर वो एट पॉइंट फाइव परसेंट से ऊपर है तो तो रिस्क बहुत ज़्यादा है, twenty two to twenty five percent. So बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके बहुत प्रॉपर काउंसलिंग और फ्रीक्वेंट अल्ट्रासाउंड्स हों, ताकि हमें अपने बेबी की पूरी ग्रोथ, डेवलपमेंट, ऑर्गन फंक्शनिंग के बारे में काफ़ी आइडिया हो जाए। As a doctor I feel अगर आपको ये प्रॉब्लम डेवलप हुई है तो आपको इतनी नॉलेज तो होनी ज़रूर चाहिए। हमारे बेबी के अंदर बहुत सारे इश्यूज़ जो आते हैं हम उन्हें रिजॉल्व तो नहीं कर सकते, बट हमारी शुगर लेवल्स ठीक रहें उसके लिए हम प्रिवेंशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी चीज़ें बताते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि अगर आपको डायग्नोज कर लिया गया है कि आपको ये Gestational Diabetes है, तब तो डेफिनेटली आपका treatment should start as soon as possible. But diagnose कैसे करें कि आपको है, इसी के लिए हमारी इंटरनेशनल बॉडीज़ और हमारी नेशनल गाइडलाइंस ने बहुत क्लियरली डिफाइन किया है कि आपको कुछ ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट कराने हैं। कोई किसी के सिंगल सैंपल हैं, कभी-कभी टू सैंपल, कभी-कभी थ्री सैंपल, ये सब हम ज़रूर करते हैं। And we all doctors make sure कि हमें आपके इन सब चीज़ों का पता हो। बट Pregnancy में एक चीज़ आपको समझनी है, अगर हमें आपकी Gestational Diabetes का डाउट भी है तो हम दिन में एक बार नहीं शुगर चेक करते, हम एक दिन में चार बार शुगर चेक करते हैं। तो इसीलिए कुछ मदर्स बहुत घबरा जाती है कि एक दिन में फोर सैम्पल्स हम कैसे करेंगे। आपकी शुगर्स बहुत लेबाइल है Pregnancy में, इसीलिए अगर हम में से किसी को होगा तो हम शायद हफ्ते में एक बार टेस्ट करेंगे, बट अगर Pregnant मदर को होगा तो हम फोर पॉइंट प्रोफाइल करते हैं। किसी किसी का अगर कंट्रोल हो जाता है तो उसको रिड्यूस कर देते हैं, और ये टेस्टिंग ऑलमोस्ट एवरी डे होती है। आपको उनकी डिटेल्स की ज़रूरत नहीं है, but obstetrician, fetal medicine doctor, आपके Diabetes स्पेशलिस्ट, आपके डाइटिशियन, बहुत ख्याल रखेंगे कि आपकी ये जर्नी बहुत ही कंफर्टेबल और इजी निकले और आपका बेबी बिल्कुल हेल्दी ग्रो करे। अब बहुत इम्पोर्टेंट आपको क्या करना है, अगर हम ट्रीटमेंट की बात करें, very very importantly we have to shift to a diabetic diet जो आपकी न्यूट्रिशनिस्ट आपके वेट को देखते हुए डिसाइड करेगी। और आपका लाइफस्टाइल बहुत हेल्दी होना चाहिए, मतलब minimum thirty minutes of moderate exercise. इसीलिए ये सब चीज़ें हम एज पैरामीटर्स ज़रूर आपको कहते हैं फॉलो करो। इनफैक्ट मैं तो सबको कहती हूँ कि अगर आपको Diabetes नहीं भी है तो भी आप अपनी एक्सरसाइज और एक्टिविटी को बहुत अच्छे से रखो, क्योंकि वो आपके ग्लूकोज को बहुत हेल्प करेंगे मोबिलाइज करने में इनटू your sales, ताकि आपकी बॉडी फंक्शंस भी ठीक रहें और आपके शुगर के लेवल्स भी नॉर्मल रहें, हेल्दी रहें। तो आपको क्या करना है? First and foremost, make exercise your habit my dear. Again reiterate कर रही हूँ, क्योंकि डेवलप करने से पहले ही उसे बना लें और अगर हो गई है तो और उसको बढ़ा देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। Secondly, follow your nutritionist. Even if you don't develop diabetes, still make sure आप कैसे खा रहे हैं। You have to have a shift over from cakes, cookies, candies, ice cream to fruits, raisins, carrots, जो नेचुरल शुगर्स हैं, जो लाइव फूड है। और बहुत वीडियोस में मैंने बहुत अच्छे से आपको डाइट की अच्छी इंस्ट्रक्शंस दी हैं। तीसरा, लूज़ एक्स्ट्रा वेट। ये बहुत ज़रूरी है हम Pregnancy से पहले करें, बट अगर तब नहीं कर पाए तो एटलीस्ट अब तो ज़रूर करें। Does diabetes in pregnancy harm my baby? ये एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है आपका। अगर आपकी शुगर्स अच्छे से कंट्रोल्ड है, it will not harm. Definitely uncontrolled है तो हमारे risk of congenital malformations, embryopathy वो सब बढ़ेंगी, जैसे हमने पहले डिस्कस किया।